अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं राबिया। कुछ दिन पहले मैंने ग्लैमरस फेस पाउडर के ऊपर वीडियो बनाई थी और फेस पाउडर अप्लाई करने से पहले मैंने रोज जेल अप्लाई की थी जो कि Kishmish Organic की थी, और मैंने आप लोगों को कहा था कि ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, लेकिन आप इसको अपने घर पर भी बना सकते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको घर पर रोज जेल बनाना सिखाऊं तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। तो आप लोगों ने कहा कि ज़रूर आप हमें ये बनाना सिखाएं, ठीक है। Kishmish Organic की ये वाली रोज जेल थी, ठीक है। ये मेरी तरफ से आपको हाईली हाईली रिकमेंडेड है। अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं तो जरूर बाय करें, इसके रिजल्ट्स बहुत जबरदस्त हैं, लेकिन ये प्राइसी है और एक महीने में ये खत्म भी हो जाती है। सो अगर आप अपने घर पर रोज जेल बनाते हैं तो अपने ढेरों पैसे भी बचाते हैं। बिल्कुल मार्केट जैसा रोज जेल मैं आपको बनाना सिखाऊंगी, मैं आपको दिखा भी दूंगी कि किस तरह से मार्केट वाले रोज जेल की तरह ही आपका होममेड रोज जेल है। इसकी एप्लीकेशन भी आपको दिखाऊंगी कि एप्लीकेशन भी बिल्कुल सेम सेम है, कोई इसमें फर्क नहीं है। आप अपने घर पर बहुत आसानी से बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल करते हो और बहुत ही कम पैसों में आप इसको बना सकते हैं। अच्छा, अब अगर मेरा बनाया हुआ होममेड रोज जेल आपको पसंद आ गया ना, तो फिर ये जो Kishmish Organic का ओट्स क्लिनजिंग मिल्क है ना, तो ये समर के लिए बहुत जबरदस्त है, ठीक है। फिर आप मुझे जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, मैं आपको ओट्स क्लिनजिंग मिल्क भी घर पर बनाना सिखाऊंगी। रोज जेल बहुत ज्यादा इफेक्टिव है, इसके बहुत जबरदस्त बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं। ये आपकी समर जेल भी है। मतलब जो लोग मुझसे ये पूछ रहे थे ना कि समर के लिए हमें कोई बहुत ही लाइट वेट नाइट क्रीम बता दें या कोई नाइट सीरम वगैरह बता दें जो कि समर के हिसाब से बिल्कुल लाइट वेट हो, नॉन ग्रीसी हो और रिच इन विटामिन सी हो, तो उन लोगों के लिए बहुत ज्यादा इफेक्टिव होने वाली। तो चलें सबसे पहले रोज जेल बनाना सीखते हैं, लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर करें। तो जी रोज जेल बनाने के लिए आपने लेनी है रोज पेटल्स, यानी कि फ्रेश गुलाब के फूल की पत्तियां ले लेनी है। आपने इनको अच्छी तरह से धो लेना है, ठीक है। 3-4 गुलाब के फूल की आप पत्तियां ले लें, और अगर आपका देसी गुलाब की पत्तियां मिल जाती हैं आपको तो ये बहुत ही ज्यादा जबरदस्त बात है। कोशिश करें कि देसी गुलाब ही हो, आपने वो ले लेना है, ठीक है। और उसके बाद आप आधे कप से थोड़ा सा ज्यादा पानी ले लें और इसको आपने जनाब चूल्हे के ऊपर रख देना है और लो फ्लेम के ऊपर आपने इसको पकने के लिए रख देना है। और रोज पेटल्स जो है ना, आपने इनको पहले अच्छी तरह से वॉश कर लेना है ताकि जितनी भी इसके ऊपर डस्ट या डर्ट वगैरह है वो सबकी सब रिमूव हो जाए, ठीक है। उसके बाद आपने इसको हल्की आंच के ऊपर इतनी देर तक पकाना है जितनी देर तक ये जो रोज पेटल्स हैं यानी कि गुलाब के फूल की पत्तियां हैं ये अपना कलर पानी में ना छोड़ दें। उसके बाद आपने थोड़ा सा इसको पकाना है और आपने फ्लेम जो है वो ऑफ कर देनी है। इसको चूल्हे के ऊपर से उतार के आपने ठंडा कर लेना है। फिर आपने एक बड़ा चम्मच भर के लेना है एलोवेरा जेल का, ठीक है। एलोवेरा जेल आप कोई भी इस्तेमाल करें, लेकिन कोशिश करें कि आपकी एलोवेरा जेल जो वो प्योर हो, लेकिन एलोवेरा जेल आपने मार्केट की ही इस्तेमाल करनी है। अच्छा जी, एलोवेरा जेल लेने के बाद आपके पास होना चाहिए रोज हिप ऑयल या rose oil, rose essential oil, ठीक है। ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है तो इसके 10 ड्रॉप्स से ज्यादा आपने इस्तेमाल नहीं करने, ठीक है। आपने 10 ड्रॉप्स जो है, आपने एक चम्मच एलोवेरा जेल में आपने 10 ड्रॉप्स जो है वो एलोवेरा जेल के शामिल कर लेने हैं।
उसके बाद ग्लिसरीन आपने जरूर शामिल करनी है। जैसे आजकल जो है ना काफी ज्यादा ड्राइनेस हो रही है तो उस हिसाब से आप हाफ टी स्पून ग्लिसरीन ऐड कर सकते हैं, लेकिन जैसे जब बहुत ज्यादा गर्मियां शुरू हो जाएंगी तो फिर आपने हाफ टी स्पून से थोड़ी कम ग्लिसरीन जो है वो इसमें शामिल करनी है। उसके बाद आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, ठीक है। अच्छा, अब आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दिया और अब मैं आपको मार्केट वाली जो है ना रोज जेल वो निकाल के दिखाती हूँ और आप देखें कि ये दोनों बिल्कुल सेम सेम लग रही है, दोनों का कलर बिल्कुल सेम सेम है। फर्क सिर्फ इनके टेक्सचर का है कि होममेड जो रोज जेल है वो थोड़ी सी थिक कंसिस्टेंसी में है और जो मार्केट वाली रोज जेल है वो थोड़ी सी मतलब कि थिन है, पतली रनी कंसिस्टेंसी है उसकी, ठीक है। तो अब हमने क्या करना है कि हमने ये जो गुलाब के फूलों की पत्तियों का जो अर्क निकाला था, हमने उसको आपने जो है ना हाफ टी स्पून कर करके आपने इसके अंदर उसको शामिल करते जाना है और आपने इसको मिक्स करते जाना है ताकि इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो थोड़ी सी रनी हो जाए, ठीक है। आपने मतलब बहुत ज्यादा थिक, वैसे मुझे तो थिक कंसिस्टेंसी में पसंद है, लेकिन आपने थोड़ा सा इसको रनी कंसिस्टेंसी में रखना है, तो आपने इसको जो है वो मिक्स करते जाना है थोड़ा थोड़ा। आपने ये जो गुलाब के फूल की पत्तियों का अर्क है आपने थोड़ा थोड़ा इसके अंदर शामिल करते जाना है और इसको आपने मिक्स करते जाना है। अच्छी तरह से आपने मिक्स करना है कि ये सब की सब चीजें जो है वो एक दूसरे के साथ यकजा हो जाएं। फिर अगर आप चाहें तो आपने इसके अंदर फ्यू ड्रॉप्स जो है वो लेमन जूस के जरूर ऐड करने हैं। मुझे मार्केट में कहीं पर भी, यानी कि अपने इर्द गिर्द की जो दुकानें थी ना, यहाँ से मुझे लेमन नहीं मिला तो मैं नहीं इसमें ऐड कर सकी, घर पे भी नहीं पड़ा हुआ था, वरना मैं जरूर शामिल करती। तो जिन लोगों की स्किन के ऊपर लेमन जो है वो सूट करता है तो वो इसके अंदर फ्यू ड्रॉप्स लेमन जूस के जरूर शामिल करें और इसके बाद आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना। तो अब मैं आपको मार्केट वाला जो है वो रोज जेल दिखाती हूँ और घर पे जो बना हुआ रोज जेल है ये मैं आपको दिखाती हूँ। तो आप इन दोनों का टेक्सचर चेक करें। टेक्सचर में थोड़ा सा फर्क जरूर आएगा क्योंकि देखिए Kishmish Organic है या चिल्टन प्योर है, इनका अपना एलोवेरा जेल होता है, ठीक है। तो इनका जो अपना एलोवेरा जेल है, इनका अपना रोज ऑयल है, तो चीजों चीजों में फर्क होता है। मैंने वोकाली की एलोवेरा जेल इस्तेमाल की, उसके बाद मैंने जो रोज हिप ऑयल का इस्तेमाल किया है वो सईद गनी का था। तो इनकी अपनी चीजें होती है, तो चीजों चीजों में फर्क होता है, उस हिसाब से चीज का थोड़ा सा टेक्सचर और थोड़ी सी जो मतलब कलर है वो थोड़ा थोड़ा सा चेंज है, अदरवाइज ये बिल्कुल सेम है। इनके रिजल्ट्स बिल्कुल सेम है। ये बिल्कुल अच्छे से जो है वो ब्लेंड हो रहा है, जिस तरह से मार्केट वाला ब्लेंड हो रहा है बिल्कुल इस तरह से घर वाला ब्लेंड हो रहा है। बहुत जबरदस्त, बहुत ही इजी रोज जेल है जो कि मैंने आपको घर पर बनाना सिखा दी। ये बिल्कुल सेम सेम मार्केट जैसे रोज जेल की तरह का ही रोज जेल है जो मैंने घर पर बनाया है। इसके रिजल्ट्स भी सेम सेम है। मैं आपको इसकी एप्लीकेशन भी दिखा देती हूँ। चलिए पहले आप इसकी एप्लीकेशन देखें, उसके बाद फिर आगे बात करेंगे।
तो ये जो जेल है ना, ये आपका ऑल टाइम नाइट ट्रीटमेंट है। ये आपका सीरम भी है, आपकी जेल भी है, ये आपकी नाइट क्रीम भी है। अब इसके अगर आप बेनिफिट्स सुने ना, तो ये आपकी स्किन को मॉइस्चराइज भी करेगी, हाइड्रेट भी करेगी, सन टैनिंग होती है उसको भी रिमूव करती है, स्किन के ऊपर रेडियंस ग्लो लेके आती है रोज जेल जो है। आपको पता है कि रोज ऑयल या रोज जेल जो है, रोज की अगर हम बात करें तो ये रिच इन विटामिन सी है, तो इससे हमें मतलब एंटी एजिंग वाले जो इफेक्ट्स हैं वो हमें मिलेंगे, हमारी स्किन जो है वो यूथफुल लुकिंग लगेगी। वो इशू है कि आपकी स्किन बहुत ज्यादा ऑयली है, हम कुछ भी इस्तेमाल नहीं कर सकते, तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और आप बहुत जबरदस्त इसके रिजल्ट्स जो हैं वो हासिल करेंगे। और मैं आपको बता दूं कि ये एक्नी, पिंपल्स वगैरह के लिए भी बहुत ज्यादा इफेक्टिव होती है। जो डार्क स्पॉट्स होते हैं ये उनको भी डे बाय डे फेड करती जाती है। तो ये आइडिया मेरे जहन में आया। अब मैं तो हमेशा से रोज जेल जो अपने घर पर बनाऊंगी और आप लोगों को भी सिखा दिया है, आप लोग भी घर पर ही बनाए। सो गाइस, वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।